अब यहाँ पे हमने तो इंटरेस्ट रेट समझ लिया, लेकिन जैसे आप बैंक में एंटर करेंगे आपको दो तरह के इंटरेस्ट रेट ऑफर किए जाएंगे, एक फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट और दूसरा फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट। तो जो टॉप फाइव बैंक है उसका Home Loan Interest Rate कुछ इस तरह है। सबसे ज्यादा इंटरेस्ट रेट यानी आरबीआई जब भी अपना इंटरेस्ट रेट चेंज करेगा आपका इंटरेस्ट रेट चेंज होगा। जो लोग बोलते हैं कि Home Loan 9% पे मिले या साढ़े नौ परसेंट पे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। बेटा फर्क तो पड़ता है, हालत ऐसी हो जाती है। वीडियो को पूरा देखिए, समझ में आ जाएगा, नहीं तो Home Loan लेने में धुआं तो आपकी निकलने वाली है, मेरा क्या जाएगा। पहले एग्जांपल के थ्रू ये देख लेते हैं कि थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट ऊपर होने के चलते हालत कैसी हो जाती है। मान लीजिए कि आप 30 लाख का लोन लेते हैं और जो इंटरेस्ट रेट होता है वो 8% और जो टाइम होता है, जो टेनर होता है आपका 240 महीने यानी 20 साल के लिए आप लोन लेते हैं, तो आपको जो ईएमआई पे करना पड़ेगा वो पे करना पड़ेगा पच्चीस हजार तिरानवे रुपए और 30 लाख रुपए आपने लोन लिया और इसके अगेंस्ट जो इंटरेस्ट आप पे करेंगे वो पे करेंगे तीस लाख बाईस हजार तीन सौ अड़सठ रुपए, यानी 30 लाख का लोन और जो इंटरेस्ट पे करेंगे वो पे, पे करेंगे आप 30 लाख रुपए। वहीं जो 8% पे जो आपको Home Loan मिला है वो 9% पे अगर मिलता है तो आपका जो ईएमआई होगा वो हो जाएगा छब्बीस हजार नौ सौ बानवे रुपए और जो इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा चौंतीस लाख अठहत्तर हजार सत्ताईस रुपए। यानी 8% पे आपको Home Loan मिल रहा था तो आपको जो इंटरेस्ट पे करना था वो पे, पे करना था 30 लाख रुपए और जैसे ही आप 1% बढ़ा गए यानी 9% पे आपको Home Loan मिलता है तो आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा चौंतीस लाख अठहत्तर हजार यानी 5 लाख रुपए ज्यादा है। तो यहां पे अगर आपका 1% Home Loan बढ़ जाता है तो आप पे एडिशनल 5 लाख रुपए का प्रेशर पड़ जाएगा। तो इंटरेस्ट रेट कितना बड़ा रोल प्ले करता है आपके Home Loan पे, आपने यहां पे देखा। और एक चीज आपको दिखाता हूं, जो टेनर 240 महीना यानी 20 साल के लिए आप लोग Home Loan लिए, काफी लोग बोलते हैं कि नहीं 20 नहीं मैं 30 साल के लिए Home Loan लूंगा, धीरे धीरे चुकाऊंगा, मजा आ जाएगा। तो आप 240 महीने के जगह 360 महीने कर दीजिए, यानी, यानी 30 साल। अब देखिए जो आप 9% के इंटरेस्ट रेट पे 30 लाख के लोन का 35 लाख रुपए इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, वहां पे आपको छप्पन लाख नवासी हजार नौ सौ चौबीस रुपए यानी 57 लाख रुपीस आपको इंटरेस्ट में पे करना पड़ेगा। मतलब इंटरेस्ट और टेनर कितना बड़ा रोल प्ले कर रहा है आप यहां पे देख सकते हैं। तो आप लोग जैसे जाओगे बैंक में Home Loan अप्लाई करने के लिए तो बैंक वाले आपकी लेने के लिए बैठे हैं, तो आपको सतर्क रहना है। बैंक से Home Loan लेते समय बहुत सारे टर्म्स डिस्कस होते हैं जिसको अगर आप डिटेल्स में जानना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां जाके जान सकते हैं। उसमें से दो मेन फाइनेंशियली टर्म्स होते हैं जो आपको फाइनेंशियली इंपैक्ट करेंगे, एक होता है प्रोसेसिंग फीस और दूसरा होता है इंटरेस्ट रेट। काफी लोग क्या होता है बैंक में जाके बैंक से प्रोसेसिंग फीस कम करने के लिए उलझ पड़ते हैं कि भाई प्रोसेसिंग फीस कम कर दो, जो होता है किसी बैंक का 5,000, किसी बैंक का 10,000, किसी बैंक का 15,000।
बैंक क्या करते हैं वो भी आपको अच्छी तरह समझते हैं। बैंक क्या करते हैं, आपके प्रोसेसिंग फीस में 50% का आपको कंसेशन दे देते हैं और आप खुश हो जाते हो कि बैंक वाले ने मुझे डिस्काउंट दे दिया, मुझे बहुत कम पैसा लगा। अब अगर प्रोसेसिंग फीस मान लीजिए कि पंद्रह हजार भी लगता है और आपको 50% का डिस्काउंट दे देता है, आपके कितने पैसे बचे? साढ़े सात हजार रुपए। लेकिन वही आप प्रोसेसिंग फीस पे बैंक से ना लड़के इंटरेस्ट रेट पे लड़े रहते हैं और अगर आप पॉइंट फाइव इंटरेस्ट भी कम करा लेते हैं तो आपके पैसे कितने बचने वाले थे? अगर 30 लाख का लोन लेते हो तो आपके बचने वाले थे ढाई लाख रुपए। तो आप प्रोसेसिंग फीस पे बात करके चिंदी चोरी ना करें, जो प्रोसेसिंग फीस लेना है ले ले भाई, हमें तो इंटरेस्ट रेट पे डिस्काउंट कितना देगा वो बता। अब देखिए यहाँ पे हमने टॉप फाइव बैंक लिया है, जो इंडिया में जितने Home Loan दिए जाते हैं उसका 90% Home Loan यही पांच बैंक मिलके देते हैं। अब देख लीजिए, जैसे आईसीआईसीआई बैंक है, ये जो Home Loan दे रहा है इसका जो इंटरेस्ट रेट है यानी 9.25 से लेके 9.90 के बीच में इंटरेस्ट रेट होगा अगर आप Home Loan आईसीआईसीआई बैंक से लेते हैं तो। 9.25 से पहले मैंने कुछ नंबर्स डाले हैं, ये क्या होता है अब देखिए, जो इंटरेस्ट रेट बनता है ना उसमें दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है रेपो रेट और दूसरा होता है स्प्रेड। अब ये रेपो रेट क्या होता है यहां पे आपको समझना बहुत जरूरी है और इसी को समझ के आप बैंक से अच्छी तरह बात करके उसे एक डिस्काउंट ले सकते हैं इंटरेस्ट रेट पे और अपना फायदा कर सकते हैं। अब ऐसा देखिए, बैंक आपको Home Loan देता है और बैंक के पास उसके फूफा का नोट छापने की मशीन तो नहीं है कि नोट छापेगा और Home Loan बांटेगा। आप ऐसे समझ सकते हैं कि बैंक को पैसे की जरूरत पड़ती है तो वो कहां जाता है। बैंक को कभी भी पैसे की जरूरत पड़ती है तो वो लोन लेता है आरबीआई से, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से, और वो लोन का पैसा आपको Home Loan के रूप में देता है, आपको पर्सनल लोन के रूप में देता है, कार लोन के रूप में देता है, ऐसे आपको वो पैसा देता है लोन के रूप में। अब आरबीआई बैंक को फ्री में तो लोन देगा नहीं, नहीं तो ये लोग तो जाके वहां पे भीड़ लगा देंगे, सारे बैंक लगे रहेंगे कि भाई पैसे दे दो। तो आरबीआई जो बैंक से इंटरेस्ट रेट चार्ज करता है ना लोन पे, वो होता है रेपो रेट। यानी बैंक अगर जाता है आरबीआई के पास और बोलता है कि मुझे कुछ लोन दे तो, तो आज के डेट में अगर आरबीआई लोन देता है तो उसको चार्ज करेगा बैंक को 6.50 का इंटरेस्ट रेट। अब बैंक मानो कि लोन लेके आया 6.50 पे, तो वो आपको तो देगा नहीं, वो आपका तो सगा है नहीं कि 6.50 पे दे देगा। अब वो क्या करेगा, 6.50 पे अपना कुछ परसेंटेज जोड़ेगा। बैंक भी तो कमाएगा, कुछ उसको पैसे भी कमाने हैं, उसके कुछ खर्चे हैं, इतने सारे स्टाफ बैठा रखा है, इतना बड़ा ऑफिस खोल रखा है, उतने सारे चूतिए बैठा रखे हैं लोगों को चूतिया बनाने के लिए, तो उनके भी तो सैलरी सारे खर्चे निकालने हैं। तो बैंक क्या करेगा, जो 6.5% रेपो रेट है, आरबीआई का रेट है, उस पर अपना परसेंटेज जोड़ेगा जो होता है स्प्रेड।
2.75 से तीन थ्री पॉइंट फोर ज़ीरो अपना जोड़ेगा और ये दोनों ऐड करके 6.50 और इसका स्प्रेड जोड़ के बन जाता है आपका इंटरेस्ट। अब यहाँ पे आपको डिस्काउंट कहाँ मिलेगा? अब अगर आप Home Loan लेते हैं तो आरबीआई रेपो रेट तो आपके लिए कम करेगा नहीं। ये जो स्प्रेड बैंक ऐड करते हैं ना अपने तरफ से, यहाँ पे आप डिस्काउंट ले सकते हैं। मान ली-, मानिए आपका जो सिबिल स्कोर है वो 800 से ऊपर है, आपने कोई डिफॉल्ट का भी नहीं किया, आपका इनकम बहुत अच्छा है, आपने जो प्रॉपर्टी सेलेक्ट किया है वो बहुत अच्छा है, कोई उसमें डिस्प्यूट नहीं है, एकदम फर्स्ट क्लास प्रॉपर्टी, आपने उसके पेपर पूरे हैं, सब कुछ अगर ऐसा है तो बैंक के पास आप बैठ सकते हैं और बैंक से बोल सकते हैं कि भैया देख मेरा सब कुछ ओके है, मेरा इनकम ओके है, तो मेरा प्रॉपर्टी ओके है, यानी तेरा पैसा जो है वो कम रिस्क की है अगर मुझे तू देता है तो। अगर तुझे रिस्क कम है तो भाई जो मुझे लोन दे रहा है उस पर डिस्काउंट दे इंटरेस्ट रेट पे। और ये जो स्प्रेड वाला प्राइस है ना, इसमें आप डिस्काउंट ले सकते हैं और जैसे आप इसमें डिस्काउंट लोगे आपका जो इंटरेस्ट रेट होगा वो कम हो जाएगा। और स्प्रेड में डिस्काउंट बैंक करते हैं। तो जो टॉप फाइव बैंक है उसके Home Loan interest rate कुछ इस तरह है। सबसे ज्यादा इंटरेस्ट रेट आईसीआईसीआई बैंक का है 9.25%, उसके बाद एचडीएफसी का 9%, उसके बाद कोटक महिंद्रा का 8.75%, एसबीआई का 8.70% और बैंक ऑफ बड़ौदा का 8.60%। तो आपको जो बैंक सूट करता है वहां जाके आप Home Loan ले सकते हैं। अगर हर बैंक का अलग-अलग आप वीडियो पूरा डिटेल में देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे जाएं और वहां पे ये सारे वीडियो, फुल वीडियो हर बैंक का बना हुआ है, वहां पे आप देख के समझ सकते हैं। अब यहाँ पे हमने तो इंटरेस्ट रेट समझ लिया, लेकिन जैसे आप बैंक में एंटर करेंगे आपको दो तरह का इंटरेस्ट रेट ऑफर किए जाएंगे, एक फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट और दूसरा फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट। अब इसे समझते हैं। फिक्स इंटरेस्ट रेट जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है कि जैसे आप लोन लेते हैं, जितने टेनर के लिए लेते हैं, मानिए कि 20 साल के लिए लोन लेते हैं, तो आज जो लोन लेंगे जिस इंटरेस्ट रेट पे लेंगे पूरे 20 साल वही इंटरेस्ट रेट आपके लोन पे चलने वाला है। इसे बोलते हैं फिक्स इंटरेस्ट रेट। इसको डिटेल में समझेंगे आगे। लेकिन आज के डेट में काफी बैंक फिक्स इंटरेस्ट रेट पे Home Loan नहीं देते, मना कर देते हैं। अगर कुछ देते भी हैं तो 2 साल या 4 साल के लिए फिक्स्ड रखते हैं, उसके बाद फ्लोटिंग में कन्वर्ट कर देते हैं। और अगर आप बोलते हैं बैंक पे प्रेशर बनाते हैं कि नहीं मुझे तो पूरे टाइम के लिए फिक्स्ड चाहिए, तो आपका जो इंटरेस्ट रेट होगा वो काफ़ी हायर कर देंगे, काफ़ी ज़्यादा, जो कभी-कभी आपके फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट से 2 से 3% तक ऊपर होता है। इसका एग्जाम्पल हम लोग आगे देखेंगे। अगला होता है floating interest rate. Floating interest rate क्या होता है? जब आपने लोन लिया उस समय आपको जो इंटरेस्ट रेट पे लोन मिला वो इंटरेस्ट रेट चलता रहेगा, लेकिन अगर आरबीआई बीच में अपना रेपो रेट बढ़ा देती है या कम कर देती है तो उस हिसाब से आपका इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगा या कम हो जाएगा। जैसा कि पीछे हमने देखा कि आरबीआई का रेपो रेट 6.50 है, जो हर 3 महीने पे आरबीआई रिव्यू करते रहता है, कभी-कभी तो इसे चेंज नहीं करता और कभी-कभी चेंज कर देता है। तो अगर, अगर 6.50 को आरबीआई 6.75 कर देता है, आपका इंटरेस्ट रेट 0.25 से बढ़ जाएगा। अगर वही के जगह आपको 6.25 रेपो रेट कर देता है, यानी कम कर देता है, तो आपका इंटरेस्ट रेट 0.25 से कम हो जाएगा। यानी आरबीआई जब भी अपना इंटरेस्ट रेट चेंज करेगा आपका इंटरेस्ट रेट चेंज होगा, अगर आप फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे लोन लिए हैं तो। अब यहाँ पे देखिए आईसीआईसीआई बैंक से अगर आप फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे Home Loan लेते हैं तो आपका इंटरेस्ट रेट कितना लग रहा है, 9.25 से लेकर 9.90% तक। लेकिन वही अगर आईसीआईसीआई पे आप प्रेशर करते हैं कि नहीं भाई मुझे तो फिक्स्ड ही चाहिए, मैं तो जहां भी लेता हूं फिक्स्ड ही लेता हूं, तो इस, आ, तो आईसीआईसीआई बोलेगा ले ले बेटे कोई बात नहीं, हम फिक्स भी तेरे को देंगे। और जो आईसीआईसीआई इंटरेस्ट लगाएगा ना fixed home loan interest rate, वो लगाएगा आपका 24 महीने से लेके 60 महीने तक अगर फिक्स रहता है, मतलब लोन लेंगे तो 24 महीने से लेके 60 महीने यानी 5 साल तक अगर आप फिक्स्ड लेते हैं, उसके बाद फ्लोटिंग में कन्वर्ट हो जाएगा, तो आपका जो इंटरेस्ट लगेगा वो 8.90 से 9.15 तक लगेगा। मतलब 5 साल तक ये इंटरेस्ट रेट लगेगा और 5 साल के बाद आपका Home Loan फ्लोटिंग में कन्वर्ट हो जाएगा और जैसे रेपो रेट बढ़ेगा घटेगा वैसे आपका इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा घटेगा। लेकिन अगर आप 120 महीने यानी 10 साल के लिए फिक्स्ड चाहते हैं कि 10 साल तक मेरा Home Loan का इंटरेस्ट रेट ना चेंज हो, तो आपका जो इंटरेस्ट लगेगा वो 11% से लेके 12.50 तक लगेगा। और फुल टर्म्स के लिए, मतलब मानो 20 साल 30 साल के लिए लोन लिए और उसको फिक्स चाहते हैं तो आपको 11.15 से लेके 11.45 तक आपको इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। अब यहां देखिए, अगर आप फिक्स्ड पे लेते हैं तो आपको 11.15 से 11.45 इंटरेस्ट रेट देना पड़ रहा है। अगर वहीं आप फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे लेते हैं तो आपको 9.25 से लेके 9.90 के बीच में ही देना है। मतलब लगभग 1.55% ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है, अ, आईसीआईसीआई बैंक अगर आप फिक्स इंटरेस्ट रेट पे लोन लेते हैं तो। तो Home Loan जब भी आप लेने जाएं ज्यादा प्रेफर करें कि फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे ही आपको Home Loan मिले। तो एक बार हम लोग फिक्स इंटरेस्ट रेट और फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट के प्रोज एंड कॉन्स को जान लेते हैं। सबसे पहले फिक्स इंटरेस्ट रेट के जो प्रोज होते हैं, आपका जो इंटरेस्ट एक बार लग जाता है वो पूरे लोन टेनर में वही इंटरेस्ट चलता है। आपको इंटरेस्ट रेट बढ़ने का कोई टेंशन नहीं होता कि आई भाई आरबीआई बढ़ा रहा है चाहे कोई बढ़ा रहा है, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। इसके कॉन्स के बारे में बात करें तो ये फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट के कंपेयर में काफी महंगा मिलता है। दूसरा, अगर आप फिक्स्ड रेट पे Home Loan लेते हैं और प्री पेमेंट करने जाते हैं तो प्री पेमेंट पेनाल्टी कितने बार बैंक लेती है, जो 4 से 5% के बीच में होता है। तीसरा, अगर आरबीआई इंटरेस्ट रेट कम करती है तो भी आपके Home Loan का इंटरेस्ट रेट कम नहीं होगा, आपको वही इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ेगा। तो उस समय आपके लिए ये काफी घाटे का सौदा हो सकता है। फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट के प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करें तो इसका जो प्रोज है, आपका इंटरेस्ट रेट फ्लेक्सिबल रहता है। अगर आरबीआई इंटरेस्ट रेट कम करता है तो आपका इंटरेस्ट रेट इमीडिएट कम होगा, जो आपके लिए काफी फायदेमंद है। दूसरा, अगर आप प्रीपेमेंट करने जाते हो तो आपको कोई प्रीपेमेंट पेनाल्टी नहीं देनी पड़ती, बशर्ते कि आपका पैसा ऑन सोर्स का हो, मतलब आप लोन लेके प्रीपे नहीं कर रहे हो। इसके कॉन्स के बारे में बात करें तो आरबीआई जब भी इंटरेस्ट रेट बढ़ाएगी तो आपका इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा, जिससे आप पे इंटरेस्ट का एक्स्ट्रा बर्डन पड़ सकता है। इंटरेस्ट रेट आपका बढ़ता है तो आपका ईएमआई भी बढ़ सकता है। अगर आप ईएमआई अपना नहीं बढ़ाना चाहते तो आपका लोन का टेनर बढ़ जाएगा, मतलब कहीं ना कहीं से पैसा तो बैंक लेगा ही अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो। तो दो तरह से पैसा बैंक लेता है यहाँ पे, आपका या तो ईएमआई बढ़ा देगा या आपका लोन का टेनर बढ़ा देगा, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा ऑप्ट करते हो। तो ये पूरा वीडियो रहा है इंटरेस्ट रेट पे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स पे जरूर बताएं और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को जरूर हिट कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।